हेलो हेलो, नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं जिज्ञासा स्वागत करती हूं आप सभी का Ashish Singh lectures के लेडीज लाइव स्ट्रीम में, जिसमें आज हम संक्षारण एवं विकृतगंधिता के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। आज का जो ये लेक्चर है हमारे फर्स्ट चैप्टर का आखिरी टॉपिक है, तो हम बोल सकते हैं कि जो हमारा बुक वाला कंटेंट है वो ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसके बाद में हम इस चैप्टर के एमसीक्यूज करेंगे, एक्टिविटीज़ करेंगे और एनसीईआरटी के प्रश्न करेंगे। All done. A very warm good evening to all of you. Shweta Singh, Surya Kumar, Priyanshu Maurya, Rohit Kumar, Gaurav gaming, Rupal Kumari, Prince Maurya, Jai Rajput, R K two zero zero six, very warm good evening बच्चों। हेलो क्रांतिवीर मौर्य, घनश्याम पांडे, सुशील कुमार, रोहित कुमार, मयंक कुमार। चलो, कैसे हैं आप सभी लोग? पहले तो मुझे बताएंगे कैसे हैं। कल क्लास नहीं थी तो कल क्या किया फिर आप लोगों ने? अच्छा, सबसे पहले आप लोग मुझसे पूछ रहे थे कि ट्वेंटी सेकंड वाला क्वेश्चन जो है मैम वो एडिट करा दो, ट्वेंटी सेकंड वाला जो क्वेश्चन है वो एडिट करा दो। तो हम एक बार देख लेते हैं वो क्या क्वेश्चन था जिसकी वजह से आप लोग इतने परेशान हो रहे हो। अगर मैं डीपीपी देखती हूँ तो डीपीपी में आपने मुझे बोला था कि मैम ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन, डीपीपी के अंदर जो ये क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है। PB plus HCl, इससे मिलेगा हमें H2O plus PbCl2। अच्छा, अब इस इक्वेशन में आपको लग रहा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, एक बार मैं चेक कर लेती हूँ मैंने सही लिखा है ना। Pb plus HCl gives us H2O plus PbCl2, ठीक है। और हमारे पास में जो एक्चुअल क्वेश्चन होना चाहिए था, हम्म, यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपका होना चाहिए था PbOH2। क्वेश्चन में गड़बड़ी ये है कि यहाँ पर लेड हाइड्रोक्साइड होना चाहिए था। अब ये क्वेश्चन जो है करेक्ट हो गया है, अब आप इसका आंसर आराम से निकाल सकते हैं। अगर क्लोरीन को बैलेंस करने के लिए हम इधर टू लगाते हैं तो चार हमारे पास में हाइड्रोजन हो जाते हैं, और चार हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए अगर इधर मैं टू लगाती हूँ तो चार हाइड्रोजन, एक लेड, एक लेड, दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, दो और दो चार हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन और दो क्लोरीन, ठीक है, डन।
नाइन, गौरव गेमिंग बोल रहे हैं कि मैम नाइन भी, नाइन में भी प्रॉब्लम है। चलो नाइन भी चेक कर लेती हूँ कि बुक में, सॉरी आपके डीपीपी में नाइन्थ क्वेश्चन क्या दिया है। डीपीपी का ये ट्वेंटी सेकेंड था जिसका मैंने करेक्शन करवा दिया है, और नाइन्थ क्वेश्चन जो है डीपीपी में दिया गया है आपके ammonium phosphate N H three, sorry N H four three P O four plus P B gives us P B three P O four four. Lead की जो वैलेंसी है वो फोर तो नहीं होती है, चेक करना पड़ेगा। एन एच अमोनियम नाइट्रेट मतलब हम बोल सकते हैं यहाँ पर। अब इसका जो करेक्ट क्वेश्चन है वो होना चाहिए नाइन्थ। हाँ, सबसे पहले तो इसमें हम देख लेते हैं कि N H four three P O four gives us P B. Question ही गड़बड़ उतरा हुआ है, ये क्वेश्चन ही गड़बड़ उतरा हुआ है। चलो इसका करेक्शन यहाँ कर दूं, ये आपकी इक्वेशन जो गलत वाली है वो इसका करेक्शन बेटा यहाँ उतार देती हूँ मैं, इसका करेक्शन यहाँ उतार देते हैं, ठीक है। हाँ, नाइन्थ क्वेश्चन इज रॉन्ग। चलो इसका करेक्शन है बेटा हमारे पास में कि ammonium phosphate N H four three P O four plus P B N O three, ये वाली जो चीज़ है ना ये यहाँ पर पहले होनी चाहिए थी। फिर है हमारे पास में P B three P O four four plus N H four N O three, ये आपका करेक्ट इक्वेशन है। डन, एक बार थम्स अप कर दो बेटा। Don't pay attention to them, जो क्लास को परेशान करने के मकसद से आते हैं ना उन लोगों को अवॉइड करने का सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप उन लोगों की बातों पर ध्यान ना दें। हो जाएगा ये वाला क्वेश्चन, हो जाएगा, एक बार थम्स अप कर दो कि यस मैम अब हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ओके, और नहीं भी होगा तो मैं कल आपको, कल मैं आपको इसका आंसर प्रोवाइड कर दूंगी, सिर्फ नाइन्थ वाले का। वैसे डीपीपी के जो सॉल्यूशंस हैं वो मैं अपलोड करवाऊंगी। चलो, तो पिछली क्लास में बेटा हमने किसके बारे में पढ़ा था? पिछली क्लास में हमने रिडॉक्स रिएक्शन के बारे में पढ़ा था। पिछली क्लास में हमने रिडॉक्स अभिक्रियाओं के बारे में पढ़ा था। हमने देखा था कि ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें ऑक्सीडेशन, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, ठीक है, ऐसी अभिक्रियाएं प्रॉपर जो है मैंने आपको परसों की क्लास में पूरा पढ़ा दिया था। ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन या फिर अपचयन, उपचयन वह अपचयन दोनों एक साथ होते हैं, ऐसी अभिक्रियाओं को हम रिडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। ऑक्सीडेशन में हमने क्या पढ़ा था? ऑक्सीजन के परमाणु का जुड़ना या फिर हाइड्रोजन के परमाणु का हटना। प्लस मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना और माइनस मतलब हाइड्रोजन का हटना हमारा ऑक्सीडेशन कहलाता है। और अपचयन हमने क्या देखा था कि ऑक्सीजन के परमाणु का हटना या फिर हाइड्रोजन के परमाणु का जुड़ना हमारा अपचयन कहलाता है। इसके अलावा हमने देखा था कि अगर कोई धातु आकर के जुड़ जाती है, अगर कोई धातु आकर के जुड़ जाती है तो वो हमारा क्या होता है, अगर धातु आकर के जुड़ती है ना तो वो हमारा अपचयन होता है। तो इसमें अगर अधातु आकर के जुड़ रही है, अधातु आकर के अगर जुड़ रही है तो हमारा उपचयन होता है। और अगर धातु आकर के जुड़ रही है, किसी परमाणु के साथ में अगर कोई धातु आकर के जुड़ रही है तो उस धातु का क्या हो जाएगा, अपचयन हो जाएगा। डन। और इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना भी हमारा अपचयन कहलाता है। इलेक्ट्रॉन का जुड़ना भी अपचयन कहलाता है और इलेक्ट्रॉन का मुक्त होना उपचयन कहलाता है। ये बहुत सारी अवधारणाएं थी हमारे पास में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को लेकर के। चलो, इसके अलावा हमने क्या पढ़ा था? इसके अलावा हमने दो टर्म और पढ़े थे। एक हमने पढ़ा था ऑक्सीकारक के बारे में, एक हमने पढ़ा था ऑक्सीकारक के बारे में। तो यहाँ हमने देखा था कि ऑक्सीकारक हम उसको बोलते हैं, ऑक्सीकारक हम उसको बोलते हैं जो ऑक्सीजन देता है। ओ परमाणु देने वाला लिख रही हूं मैं, ऑक्सीजन की जगह आप इसको पूरा ऑक्सीजन लिख लेना, ओ परमाणु देने वाला, या फिर हाइड्रोजन का परमाणु लेने वाला, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं जिसका अपचयन होता है, जिसका अपचयन होता है।
अपचयन होता है वही हमारा ऑक्सीकारक कहलाता है, ऐसा बोल सकते हैं। अपचायक की अन्य अवधारणाएं आप पूछ रहे हो तो बेटा मैं बता देती हूँ आपको, एक दो एग्जाम्पल्स के बेसिस पर हम इसको समझ लेंगे चीज़ को। आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो वैसे भी बहुत छोटा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। अच्छा एक बार पहले मैं वो लिख दूं, पहले एक बार मैं वो लिख दूं, अवकारक क्या होते हैं, अवकारक क्या होते हैं वो लिख दें हम। अवकारक क्या होते हैं? अवकारक होते हैं ऑक्सीजन परमाणु लेने वाला या फिर हाइड्रोजन परमाणु देने वाला। इसके अलावा क्या देखा था हमने कि जिसका उपचयन होगा, जिसका उपचयन होगा वह हमारा अवकारक कहलाता है। जिसका उपचयन होता है वही हमारा अवकारक कहलाता है। हाँ शायद आजकल पता नहीं ऐसा बहुत ज़्यादा हो रहा है, मैंने भी कुछ कमेंट्स बच्चों को रिप्लाई करे थे पर वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाते हैं, वो यूट्यूब के साइड की प्रॉब्लम है बेटा, उसमें मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी। नहीं कोई कोई प्रॉब्लम नहीं क्रांतिवीर, फर्स्ट टाइम में कोई चीज़ भूलो पढ़ते हो तो वो हंड्रेड परसेंट याद नहीं होती है। अगर मैं इस चैप्टर को पहली बार पढ़ती ना एज अ टेंथ क्लास की बच्ची, तो मुझे भी याद नहीं होते एक बार में सारे एग्जाम्पल्स। हमें बार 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 पढ़ना पड़ता है। हमारा जो माइंड है ना वो क्या करता है, जब आप किसी चीज़ को लर्न करते हो फर्स्ट टाइम तो वो थर्टी या फोर्टी परसेंट ही अपने पास में रख पाता है। हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्मेशन को फीड करने के लिए आपको बार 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 पढ़ना पड़ेगा। बेटा मेरे साइड से तो क्लियर है, रोज वाली क्वालिटी ही है ये बेटा, शॉर्टकट ट्रिक है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर अपचायक चीज़ आपको समझ में नहीं आई थी, अपचयन वाली जो चीज़ है आप बच्चों को कम समझ में आई थी, तो ये आपका जो डाउट था कमेंट वाला में, अपचायक समझ में नहीं आया था कि अपचयन समझ में नहीं आया था, ठीक है, ये मेरे को एक बार बता दो। तो ये आपका जो डाउट है वो मैं क्लियर कर रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो अपचयन इलेक्ट्रॉन के जुड़ने से कैसे अपचयन होता है कि मान लो आपके पास में क्लोरीन का परमाणु था, इस क्लोरीन के परमाणु में आपने इलेक्ट्रॉन को जोड़ दिया है, तो अब ये क्लोरीन का जो परमाणु है, ये जो क्लोरीन का परमाणु है अब क्या बन गया है, एक इलेक्ट्रॉन इसमें ज्यादा है ना, तो इलेक्ट्रॉन का जुड़ना, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना क्या होता है, अपचयन होता है। तो यहां पर हम क्या बोल सकते हैं कि क्लोरीन का अपचयन हुआ है, क्लोरीन का अपचयन हुआ है क्लोरीन आयन में, ये आयन हो गया है, ठीक है, क्लोरीन आयन में। अच्छा, ये चीज समझ में आ गई है, इलेक्ट्रॉन वाली अवधारणा समझ में आ गई थी। एक तो बच्चे ने मुझे यही कमेंट किया था कि मैम ये चीज समझ में नहीं आई कि इलेक्ट्रॉन का जुड़ना किस प्रकार से अपचयन होता है। बिल्कुल हो जाएगा सूरज यादव, पर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो ऐप पर प्रोवाइड की जाएगी, टेस्ट और क्वेश्चन प्रैक्टिस, तो उसके लिए आपको बैच लेना पड़ सकता है अगर आप कंप्लीटली बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हो तो। धावन सोडार सेकंड चैप्टर में है। आशीष अयांश क्या कह रहे हो बेटा? चलो एक एग्जाम्पल हम देखते हैं कि यहाँ पर जब हम पोटेशियम आयोडाइड की अभिक्रिया कराते हैं क्लोरीन के साथ में, जब हम, जब हम पोटेशियम आयोडाइड की अभिक्रिया कराते हैं क्लोरीन के साथ में, तो क्या हो सकता है? क्लोरीन की अभिक्रियाशीलता आयोडीन से ज़्यादा है, तो ये क्या करेगा बच्चों? क्लोरीन की अभिक्रिया, ये भी एक प्रकार की आप विस्थापन अभिक्रिया भी इसको समझ सकते हो कि यहाँ पर क्लोरीन क्या करेगा, यहाँ से आयोडीन को हटा देगा और खुद जुड़ जाएगा और साथ में यहाँ पर हाइड्रोजन मुक्त हो जाएगा। अब अगर हम इस इक्वेशन को देखते हैं तो यहाँ पर तो कोई भी ना तो ऑक्सीजन जुड़ रहा है, ना यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ रहा है, ना यहाँ पर ऑक्सीजन निकल रहा है, ना यहाँ पर, ना यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ रहा है, ना यहाँ पर हाइड्रोजन निकल रहा है। तो इस बेसिस पर तो हम उपचयन हुआ है कि अपचयन हुआ है ये नहीं बता सकते हैं। लेकिन मैंने आपको एक अवधारणा और बताई थी कि जैसे पोटेशियम आयोडाइड है तो पोटेशियम आयोडाइड किसमें परिवर्तित हो गया बेटा? केसीएल के अंदर परिवर्तित हो गया है। पोटेशियम आयोडाइड जो है वो किसमें परिवर्तित हो गया है? पोटेशियम आयोडाइड जो है वो हमारा केसीएल में परिवर्तित हो गया है। तो यहाँ पर अगर आप क्लोरीन को देखते हो या फिर आप ऐसे समझो कि क्लोरीन जो है, क्लोरीन के पर्सपेक्टिव से देखते हैं, क्लोरीन जो है वो परिवर्तित हो गया है केसीएल के अंदर, ये वाला करेक्ट है। क्लोरीन जो है वो परिवर्तित हो गया है केसीएल के अंदर। तो क्लोरीन के अंदर क्या जुड़ गई है? धातु जुड़ गई है। क्लोरीन के अंदर क्या जुड़ गई है? धातु जुड़ गई है। तो यहाँ पर हम क्या बोल देंगे कि क्लोरीन का क्या हो गया है? अपचयन हो गया है। और अगर मैं यहाँ पर पोटेशियम आयोडाइड देखूं तो पोटेशियम आयोडाइड परिवर्तित हुआ है आयोडीन में। तो यहाँ पर अगर मैं आयोडीन के पर्सपेक्टिव से देखती हूं तो क्या है? धातु का निकलना, और धातु का निकलना क्या कहलाता है? उपचयन कहलाता है। ठीक है, धातु का निकलना क्या कहलाता है? उपचयन कहलाता है। क्या इतनी बात क्लियर है बच्चों? बातें छोड़ो और जल्दी बताओ क्लियर है या नहीं है।
ऐसा कुछ भी नहीं है। आशुतोष पटेल बेटा, जिसका भी मुझे कमेंट दिख रहा है उसका मैं रिप्लाई करती जा रही हूँ। एक तो स्पैम कमेंट इतने हैं कि यूजफुल कमेंट मुझे यहाँ दिखते ही नहीं है। बेटा ये सारी अभिक्रियाएं आपको तीनों चैप्टर में रिपीट होती हुई दिखेगी। नहीं सूरज यादव, सिलेबस का जो कुछ पार्ट है वो एप्लीकेशन पर करवाया जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका यूट्यूब पर नहीं होगा। सिलेबस का बहुत सारा पार्ट आपको एप्लीकेशन पर दिखेगा। हाँ नहीं, ऐसा नहीं बोल सकते हो। एक्चुअली जब भी, भी धातु आता है ना, तो धातु हमेशा क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है। तो जब धातु जुड़ रहा है, जब यहाँ पर धातु आकर के जुड़ रहा है, तो धातु ने क्या करा है, धातु ने अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है वो क्लोरीन को दे दिया है। और जब इलेक्ट्रॉन का जुड़ना क्या होता है हमारा, यहाँ पर हमने देखा है ना कि इलेक्ट्रॉन का जुड़ना क्या हो रहा है, आप इसको समझ सकते हो कि इलेक्ट्रॉन का जुड़ना क्या होता है, अपचयन होता है, इसलिए धातु का जुड़ना, मतलब मैं आपको कनेक्ट करके याद करवाने की कोशिश कर रही हूँ। बेटा अपघटन जब होता है फेरस सल्फेट का, तो हमें F E two O three साथ में सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राईऑक्साइड देखने को मिलती है। उम्मीद करती हूँ ये पॉइंट्स जो है आपके, जो डाउट थे आपके वो क्लियर हो गए हैं। एक बार थम्स अप कर दो कि यस मैम क्लियर है, ताकि हम आगे चलें। जल्दी से थम्स अप करो। वेरी गुड श्वेता, आ रहे हैं, विकृतगंधिता और संक्षारण पर ही आ रहे हैं। सूरज यादव बेटा हंड्रेड परसेंट सिलेबस नहीं करवाया जाएगा यूट्यूब पर, बहुत सारा सिलेबस का पार्ट हम एप्लीकेशन पे कवर करेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि मैं कोई एक चैप्टर कंप्लीटली आपको एप्लीकेशन पे पढ़ाऊँ और वो यूट्यूब पर पढ़ाऊँ ही ना, ठीक है। वन शॉट क्लास भी लेंगे बेटा, चैप्टर तो पूरा होने दो। देख सकते हो, देख सकते हो, रिवीजन के लिए देख सकते हो। चलो अब हम यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, आज अब हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर दैनिक जीवन में ऑक्सीकरण। यहां हम पढ़ने वाले हैं, आज जो है हमारी हेडिंग है दैनिक जीवन में ऑक्सीकरण के प्रभाव। अब यहां पर जो हम ऑक्सीकरण पढ़ेंगे वो दो चीजों का पढ़ेंगे। सबसे पहले हम ऑक्सीकरण पढ़ेंगे धातुओं का। धातुओं का जब ऑक्सीकरण होता है तो वह नष्ट होने लगती है, ठीक है। तो यहां हम लिखेंगे ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण के प्रभाव से, ऑक्सीकरण के प्रभाव से धातुओं के नष्ट होने की प्रक्रिया, अभी पूरा समझाऊंगी, नष्ट होने की प्रक्रिया, नष्ट होने की प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। माइंड यू कि ये जो है डेफिनेशन नहीं है, डेफिनेशन मैं आगे लिखवाऊंगी। संक्षारण कहते हैं, ये सिर्फ इंट्रोडक्टरी पार्ट है, ठीक है, कि जब धातुओं का, जब धातुओं का ऑक्सीकरण होता है तो धातुएं क्या हो जाती है, नष्ट होने लगती है, उनकी जो गुणवत्ता है वो कम होने लगती है, जिसकी वजह से वह आ, हम क्या बोलते थे कि धातुएं जो है हमारी संक्षारित हो गई है। इसका उदाहरण आपने अपने आसपास में देखा होगा कि जब लोहे को जंग लग जाता है तो हम क्या बोलते हैं कि लोहे का संक्षारण हो गया है। बिल्कुल गौरव गेमिंग, मुझे भी तो मौका दो पढ़ाने का, सब लोग आप पहले ही लिख दोगे तो मैं कैसे बताऊंगी। क्रांतिवीर मौर्य, आ, आपका जो प्रॉब्लम है वो आप मेरी क्लासेस लेते रहो, सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। डोंट फोकस ऑन प्रॉब्लम्स। जब मैं कह रही हूँ कि सेम एग्जाम्पल्स आपके सेकंड और थर्ड चैप्टर में रिपीट होंगे तो मतलब होंगे। अगर आपको नहीं यकीन है तो आप लास्ट ईयर के वीडियो जाकर के देख सकते हो, उसमें आपको सेम एग्जाम्पल्स मिलेंगे। तो लिखो उनको, क्यों नहीं याद होगा, आराम से याद होगा। मैकेनिज्म तक समझाया है मैंने आपको। तो जो भी बातें क्लास में बोलती हूँ बस उनका, उन पे आप अटेंशन दो और उनको नोट करो, हाथों से लिखो अपने। मैं भी प्रिपेयर्ड स्लाइड से पढ़ा सकती हूँ लास्ट ईयर की तरह, लेकिन मैंने सोचा नहीं, बच्चों को साथ में लिखने का मौका मिलना चाहिए, इसलिए मैं भी आपके साथ में ही लिख रही हूँ। ऑक्सीकरण के प्रभाव से खाद्य सामग्री के नष्ट होने की प्रक्रिया को विकृत गंधता कहते हैं। डन। हाँ, लेकिन बेटा हम जब सेकंड चैप्टर को पढ़ेंगे ना तो हम देखेंगे कि केवल ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करने से धातु संक्षारित नहीं होती है और केवल पानी के साथ में अभिक्रिया करने से भी धातु संक्षारित नहीं होती है। अगर धातु का संक्षारण होगा तो वो अपने आसपास में मौजूद ऑक्सीजन और नमी मतलब जल दोनों के साथ में अभिक्रिया करेगी और तभी संक्षारण होगा। अकेली ऑक्सीजन जो है वो धातु को संक्षारित नहीं कर सकती है, उसको नमी की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। तो यहाँ हम सबसे पहले जो है पढ़ेंगे, यहाँ हम सबसे पहले पढ़ेंगे संक्षारण के बारे में। यहाँ हम सबसे पहले पढ़ेंगे संक्षारण के बारे में। स्टार्ट करें, संक्षारण की डेफिनेशन लिखेंगे।
बहुत सारे बच्चों ने डेफिनेशन लिख करके दी है। संक्षारण गलत लिखा है मैंने, चेंज कर देते हैं, देखते हैं कहाँ गलती की है। बिल्कुल बिल्कुल यही डेफिनेशन हम लिखने वाले हैं। हाँ हाँ ठीक है, लो हो गया ठीक, हो गया ठीक, आप ठीक है? हम्म हाँ हाँ करेक्ट कर दिया है। जब कोई धातु, जब कोई धातु अपने, जब कोई धातु अपने आस पास, जब कोई धातु अपने आस पास, बेटा प्लीज़ आप वो वाला पर्टिकुलर लेक्चर देख लो, अभी हम डिस्टर्ब होंगे सभी बच्चे अगर मैं आपको बीच में बिल्कुल आउट ऑफ द टॉपिक जाकर के आपको अपघटन पढ़ाती हूँ तो लेक्चर अवेलेबल है, आप रिकॉर्डेड देख सकते हो। जब कोई धातु अपने आस-पास के अम्ल या फिर आस-पास मौजूद अम्ल, नमी तथा ऑक्सीजन से अभिक्रिया करती है, अभिक्रिया करती है तो संक्षारित हो जाती है। क्या हो जाएगी तो संक्षारित, संक्षारित हो जाती है तथा इस प्रक्रिया को, तथा इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं।
अब इस चैप्टर में संक्षारण के बारे में बहुत कम इंफॉर्मेशन आपको दी गई है। जब कोई धातु अपने आसपास के अम्ल, नमी आदि के संपर्क में आती है या फिर आसपास मौजूद अम्ल, नमी तथा ऑक्सीजन के संपर्क से अभिक्रिया करती है या फिर संपर्क में आती है तो यह संक्षारित हो जाती है तथा इस प्रक्रिया को हम संक्षारण कहते हैं। बिल्कुल प्रतीक्षा जी, आप ये वाले भी डेफिनेशंस लिख सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जो डेफिनेशन मैं लिखवा रही हूँ आप वही लिखें। अगर आपके पास में अपनी खुद की बनाई हुई डेफिनेशन है तो आप वो भी लिख सकते हैं। बिल्कुल, चलो, हाँ बिल्कुल, अभी देखेंगे, अभी मैं आपको एग्जाम्पल्स दूंगी ना, आपको सब समझ में आएगा। हम यहाँ लिखेंगे संक्षारण के कारण, संक्षारण के कारण चांदी पर काली परत चढ़ जाती है, काली परत चढ़ जाती है। क्या होता है, जब हम चांदी को अपने आसपास में रखते हैं तो आसपास मौजूद सल्फर डाइऑक्साइड, सॉरी सल्फाइड से अभिक्रिया करके या फिर हवा में मौजूद सल्फर से अभिक्रिया करके, क्या बोल रही हूं मैं कि जब हम चांदी को खुले में रख देते हैं, आपने देखा है अक्सर जो अपनी मम्मी वगैरह है वो क्या करती है, चांदी को कॉटन में पैक करके रखती है। और कभी हम जब चांदी को वातावरण में खुला छोड़ देते हैं तो क्या होता है, अपने आसपास में मौजूद सल-, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस या फिर हवा में मौजूद सल्फर के साथ में अभिक्रिया करके सिल्वर सल्फाइड बना लेती है, जो कि काली परत के रूप में आपको दिखाई देता है। हाँ, जो हरा रंग है वो कॉपर का होता है, थोड़ा सा सब्र रखेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जब ये हवा में मौजूद सल्फाइड गैस के साथ में अभिक्रिया करती है तो आपको क्या मिलेगा, सिल्वर सल्फाइड देखने को मिलेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो आपको देखने को मिलेगी। अब ये जो सिल्वर सल्फाइड होता है ना, यही आपको काली परत के रूप में दिखाई देता है, या फिर आप ऐसा बोल दो कि जो काली परत होती है वो किसकी होती है, सिल्वर सल्फाइड की होती है। कहीं कहीं पर आपको यही डेफिनेशन इस प्रकार से भी लिखी हुई मिल सकती है कि जो सिल्वर है वो सल्फर के साथ में अभिक्रिया करता है। कहीं कहीं पर ये डेफिनेशन, ये जो इक्वेशन है आपको इस प्रकार से भी लिखी हुई मिल सकती है। वैसे ये वाली ज़्यादा एक्यूरेट है तो आप ये मेंशन करें, ठीक है। तो ये जो है आपको सिल्वर सल्फाइड की काली परत यहाँ पर देखने को मिलती है। सल्फर की वैलेंसी दो है ना यहाँ, और सिल्वर की वन है, तो यहाँ हमें टू लगाना पड़ेगा। चलो।
हाँ, लोहे पर भी जो भूरे रंग की परत होती है वो संक्षारण के कारण ही आती है। बिल्कुल शिव कुमार सिंह आप देख सकते हो, टॉपिक्स अगर आपके मिल रहे हैं तो आप देख सकते हैं। बिल्कुल शिवम कुमार देख सकते हो। हाँ, श्वेता सिंह एच टू एस लिखेंगे हम। आ, बेटा ये जो है हमारे आसपास में मौजूद चांदी का जो संक्षारण है वो अम्ल से अभिक्रिया के कारण होता है, ना कि जल और नमी से अभिक्रिया के कारण। अभी हम आई होप आपने उतार लिया है, ये हम कॉपर के संक्षारण के बात बात करते हैं, उसमें आप देखेंगे तो अम्ल से भी तो अभिक्रिया करने से चांदी का संक्षारण हो रहा है। अब हम कॉपर की बात करते हैं। कॉपर अपने आस-पास कॉपर अपने आसपास मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन तथा जल के साथ अभिक्रिया करके अभिक्रिया करके कॉपर कार्बोनेट कॉपर कार्बोनेट की हरी परत बनाता है। कॉपर कार्बोनेट हरी परत का निर्माण करता है। बेटा क्वेश्चन आते हैं, एक एक क्वेश्चन एक एक टॉपिक में से पूछा जाता है। अब इसका आप लिख सकते हो कि कॉपर क्या करता है, कॉपर संक्षारित होकर के copper carbonate dot copper hydroxide का निर्माण करता है, और जिसमें से ये कॉपर कार्बोनेट वाला पार्ट होता है ना, ये आपको हरी परत में दिखाई देता है। फिर आपने देखा होगा कि तांबे के बर्तन चमकाने वाला एक पाउडर आता है, है ना, उससे जब हम आ, इन हरे हरे तांबे के बर्तनों को जब मांजते हैं तो वापस चमकदार हो जाते हैं। तो वो जो पाउडर होता है उसमें क्या मौजूद है, उसमें एक ऐसा केमिकल मौजूद होता है जो इस हरी परत को जल में घोल देता है, जिसके कारण कॉपर की जो चमकदार परत है वो पुनः आपको दिखने लगती है।
अब इसकी अगर एक्चुअल डेफिनेशन आप लिखना चाहो, ये तो सिर्फ बता रहे हैं कि कॉपर जो है वो संक्षारित होकर के कॉपर कार्बोनेट की हरी परत बना देता है। इसका जो बेटा एक्चुअल समीकरण है वो ये है। अगर आप एग्जाम्पल एग्जाम में लिखना चाहो समीकरण तो ये वाला हमें लिखना है कि कॉपर क्या करेगा, कॉपर अपने आसपास में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन व जल के साथ में अभिक्रिया करके क्या बनाएगा, copper carbonate dot copper hydroxide की परत बनाएगा। ठीक है। हम्म, संतुलित नहीं किया तो इक्वेशन गलत थोड़ी हो गई है, अधूरी है ऐसे बोलो। संतुलित आप करें, इक्वेशन भी मैंने आपको संतुलित करनी सिखा दी है ना, अब इक्वेशन संतुलित करके भी मैं दिखाऊं ऐसा। एक सिल्वर एक सल्फर, दो हाइड्रोजन दो हाइड्रोजन एक सल्फर, ऊपर वाली तो सही है। इसको बैलेंस करने के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पर टू लगाओगे और इसको बैलेंस करने के लिए आप यहाँ पर अगर टू लगाते हो तो इधर चार सल्फर हो जाएंगे और फिर इसको बैलेंस करेंगे तो हम इधर फोर सल्फर हो जाएंगे। लो हो गई बैलेंस, बस इक्वेशन ही गलत कर दी तुमने मेरी। ऐसा बोलो मैं अधूरी है, आपने बैलेंस नहीं करा है, और मैं बैलेंस ना करूँ तो आपको खुद को बैलेंस करना है क्योंकि मैंने आपको बैलेंस करना सिखा दिया है। नहीं, सभी धातु O2 से अभी सिर्फ अकेले ऑक्सीजन से संक्षारण नहीं होता है बेटा, मैं आपको बोल रही हूँ ना, ध्यान रखो इस बात का। अच्छा, ये चांदी वाला पार्ट हो गया है, सॉरी ये तांबे वाला पार्ट हो गया है। ये समीकरण जो है आपको अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आपको ये वाला समीकरण लिख करके आना है। अच्छा, अब ये समीकरण जो है अधूरा है, यहाँ पर आप क्या मेंशन करोगे, इसको मैं वापस लिख देती हूँ, नहीं तो फिर बोलोगे कि मैम आपने ये नहीं किया है। तो कॉपर जो है वो ठोस अवस्था में, कार्बन डाइऑक्साइड जो है गैसीय अवस्था में है, और जो जल होता है बेटा वो भी हमारा गैसीय अवस्था में भी हो सकता है, और जो जल है हमारा वो वाष्प अवस्था में भी हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमें मिलता है copper carbonate dot copper hydroxide, और ये जो है आपको ठोस के रूप में ही दिखाई देता है। अब इसको जल्दी से बैलेंस करके मुझे बताओ कि क्या आएगा। ठीक है, इसको बैलेंस करके, अच्छा मैंने इधर स्टेट नहीं लिखी है, इसको जल्दी से बैलेंस करके बता दो कि क्या आएगा। हम्म, बैलेंस आप करेंगे और मुझे बताओ चलो जल्दी से कैसे आएगा। जब तक मैं लोहे का संक्षारण लिख देती हूँ, लोहे का संक्षारण लिख दूं जब तक।
लोहे की, ये आपको बैलेंस करना है, लोहे की चमकीली परत, देखते ना नई नई कीलें आती हैं, शाइनी होती है, जब कुछ समय बाद, जब कुछ समय बाद हवा में मौजूद ऑक्सीजन या फिर कुछ समय बाद, ऐसे भी लिख सकते हो आप, ऑक्सीजन, जल या फिर नमी व अम्ल से अभिक्रिया करती है तो लोहे की, तो लोहे की चमकीली परत, तो लोहे की चमकीली परत लालिमा युक्त हो जाती है। और ये जो लोहे की चमकीली परत का लालिमा युक्त होने की प्रक्रिया है उसे ही हम संक्षारण कहते हैं। लालिमा में मैंने मात्रा गलत लगाई है, इसको हम ठीक करेंगे। लालिमा युक्त, लालिमा युक्त भूरे रंग की हो जाती है, भूरे रंग की हो जाती है तथा, तथा इसी प्रक्रिया को, तथा इसी प्रक्रिया को लोहे का जंग लगना कहते हैं, जंग लगना कहते। अब इसकी इक्वेशन भी लिखवा दूंगी मैं, कहते हैं। क्या बोल रहे हो? गुड क्रांतिवीर, गुड।
आतिफा खातून बेटा, ये तो मैं सर से पूछ के बताऊंगी आपको कि कब होगा। लालिमा युक्त मतलब रेडिश कलर की हो जाती है, लालिमा युक्त मतलब रेडिश कलर की हो जाएगी और कुछ नहीं है। इस प्रक्रिया पर, इस प्रक्रिया को लोहे पर जंग लगना कहते हैं। इस प्रक्रिया को लोहे पर, मैंने कहा लिख दिया ना, इस प्रक्रिया को लोहे पर, प्रक्रिया को लोहे पर जंग लगना कहते हैं। अब इसके प्रिवेंशन मतलब कि इसके बचाव क्या-क्या है और फिर इसकी इक्वेशन जो है हम उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर लोहे के जंग लगने की जो इक्वेशन है उसको हम देख लेते हैं। आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है और थोड़ा सा मैं इसको साइड में कर देती हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है बोर्ड कवर नहीं हो रहा है। अब दिख रहा है पूरा? नहीं दिख रहा है। बोल दिया करो ना बच्चों अगर बोर्ड पूरा नहीं आता है तो। ठीक है, अब ठीक है। अंकित लालिमा युक्त मतलब रेड कलर का हो जाना। जी क्रांतिवीर आपका इक्वेशन देख लिया गया है बेटा। चलो तो अब हम इसका इक्वेशन लिख दें। नीचे दिख रहा है क्या? यहीं लिख दूं क्या इक्वेशन? इसका इक्वेशन हम यहां पर लिखेंगे Fe plus O two plus X, मतलब जल के अणु कितने भी हो सकते हैं, उसकी जो क्वांटिटी है वो अज्ञात है। ये सब आपस में लोहे की सतह के साथ में अभिक्रिया करते हैं और क्या बनाते हैं, F E two O three dot X H two O. और ये जो है ना बेटा, ये जंग का सूत्र है। लोहे के जंग का सूत्र अगर पूछा जाए तो आपको यही लिख करके आना है। कोई बात नहीं बेटा, छोड़ो, कुछ नहीं कर सकते। तो यहां पर अगर आप इसको बैलेंस करना चाहो तो बैलेंस भी कर सकते हो। तीन ऑक्सीजन है, अब तीन और इधर दो है तो बैलेंस करने के लिए इधर तीन लगाऊंगी तो छह ऑक्सीजन हो गए हैं, और छह ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए इधर दो लगाऊंगी तो लोहे के अणु कितने हो गए हैं, चार हो गए हैं। तो यहाँ पर चार हो गए हैं। अब यहाँ पर जो ये टू है ये एक्स एच टू से भी तो मल्टीप्लाई हुआ है, तो जितने भी जल के अणु थे वो डबल हो गए होंगे, टू एक्स हो गए होंगे। तो यहाँ पर जल के अणुओं को बैलेंस करने के लिए भी मुझे यहाँ पर टू लगाना पड़ेगा। हो गई इक्वेशन बैलेंस, डन।
नहीं लिख सकते हैं चंदन कुमार, गलत है। सदैव धातु को पहले लिखा जाता है और अधातु को बाद में लिखा जाता है। चलो क्लियर, थम्स अप करो। एक्स मतलब बेटा जल के अणु। अब यहाँ पर एक जल का अणु भी जुड़ सकता है, दो भी जुड़ सकते हैं, तीन भी जुड़ सकते हैं, चार भी जुड़ सकते हैं। अब मैं आपको बताऊं कि लोहे का जंग लगना बहुत ही ज्यादा खराब चीज होता है। क्यों? क्योंकि हम जो बेटा जहाज वगैरह बनाते हैं, इसको आगे कर दूं मैं, अब इसके बारे में हम थोड़ा सा समझते हैं। अभी जिंक का क्रिया करवाते हैं, रुक जाओ तुम। देखो मान लो बेटा कि तुम्हारे पास में कोई भी ये लोहा है, लोहे के मान लो तुम्हारे पास में यहाँ पर कोई भी लोहे का डब्बा है। अगर इस लोहे के डब्बे को मान लो तुम्हारा जहाज है, है ना, मान लो ये तुम्हारा जहाज है, तो इस प्रकार से हमारा जो ये लोहे का डब्बा है या फिर जो ये लोहे का जहाज है, तो जहाज तो बेटा हमेशा पानी में रहता है, ठीक है, जहाज तो जो है हमेशा पानी में रहता है, या फिर जो दूसरी अन्य चीज़ें हैं जिसमें हम ब्रिजेस वगैरह बनाते हैं उसमें भी लोहे का इस्तेमाल किया जाता है। तो आपने क्या देखा है कि बहुत बार जो बहुत पुराने ब्रिज होते हैं, बहुत पुराने सेतु जो होते हैं, वो लोहे के जंग लगने के कारण कमज़ोर हो जाते हैं और गिर जाते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से लोहे पे हमारे घर पे जो गेट होते हैं, आपने देखा होगा कि जो हमारे घर में वॉशरूम्स के और बाथरूम्स के जो गेट होते हैं, अगर वो लोहे के बने हुए होंगे, किसी किसी के घर में होते हैं ना, आजकल तो एल्यूमिनियम के बनने लगे, लेकिन पहले जो है ज़्यादातर लोहे के ही बनते थे। तो क्या करते हैं, वो लोहा जो है पानी के साथ में अभिक्रिया करके नीचे से गलने लग जाता है, तो वो गेट ऊपर से तो बिल्कुल ठीक रहता है, नीचे से गलने लग जाता है। तो क्यों गलने लगता है? क्योंकि जंग लग जाता है। अब जब लोहे की परत पर जंग लगता है तो बेटा ये जो हमारी लोहे की परत है, जब लोहे की परत पर जंग लगता है तो ये जो लोहे की परत है ना, पहले तो वैसी हुआ करती थी, जब उसके ऊपर जंग नहीं लगा हुआ है ना तो ये लोहे की परत आपको ऐसी दिखाई देगी, लेकिन जैसे ही इसके ऊपर जंग लगना चालू होगा तो इसकी जो ऊपरी सतह होगी, जैसे ही लोहे के ऊपर जंग लगेगा तो इसकी ऊपरी सतह के ऊपर ऐसे दरारें पड़ जाएगी, आपने देखी होगी। और दरारें पड़ने के बाद में जो दरारें हैं वो बुरबुरी दरारें जो हैं वो पड़ जाती है, और ये जो ऊपर की दरार वाला जो लोहा है ये खिरकर के नीचे भी गिरने लगता है। अब जब यहाँ पर दरारें पड़ जाती है तो लोहे की जो अंदर वाली सतह है ना, लोहे की एक सतह थी, सबसे पहले ऊपर वाली सतह थी, ये ऊपर वाली सतह नमी और ऑक्सीजन के संपर्क में आई है और क्या हुई, संक्षारित हो गई, जिसकी वजह से इसके ऊपर दरारें पड़ गई। अब जब इसके ऊपर दरारें पड़ गई तो लोहे की जो नीचे वाली परत है ना, वो भी ऑक्सीजन और जल के संपर्क में आ जाएगी। क्यों? क्योंकि ऊपर वाली परत पर जो दरारें पड़ी है ना, वहां से जल और ऑक्सीजन दोनों एंट्री लेंगे और अंदर वाली परत को भी नष्ट करने लगेंगे। तो ऐसा क्या होता है, धीरे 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 करके जो लोहे की पूरी परत है, जो लोहे की पूरी परत है वो क्या होने लगती है, नष्ट होने लगती है। लोहे की जो परत है वो पूरी पूरी तरह नष्ट होने लगती है और जो लोहा है वो कंप्लीटली गलने लग जाता है और पूरी तरीके से बेकार हो जाता है। उसकी जो मजबूती है वो पूरी की पूरी जो है नष्ट हो जाती है। और इस प्रकार से जो है हम प्योरली जो लोहा है उसको हमें संक्षारण से बचाने के लिए बहुत सारे उपाय करने पड़ते हैं। तो हमारे घरों में जो भी लोहा हम इस्तेमाल करते हैं उसमें हम लोहे को संक्षारित होने से बचाने के लिए क्या करते हैं? यहाँ पर मेनली बेटा आपके एनसीईआरटी में लोहे के संक्षारण की ही बात की गई है और अन्य धातुओं को भी आप इसी प्रकार से बचा सकते हो। तो अगर आपको धातुओं को संक्षारित होने से बचाना है तो आप क्या कर सकते हो, उनके ऊपर रंग लगा सकते हो, पेंट करके। रंग लगाना तो नहीं, होली नहीं खेल रहे ना, पेंट करके, पेंट करके हम धातुओं को संक्षारित होने से बचा सकते हैं। दूसरा, ग्रीस लगाकर, ग्रीस लगाने से क्या होगा, उसके ऊपर जो ऑयल की जो ग्रीस की लेयर लगाओगे तो वो क्या होगा, वो ऑक्सीजन और जल से इजीली अभिक्रिया नहीं कर पाएगा, जिसके कारण जो आपका धातु है वो लंबे समय तक चलेगा। ग्रीस का लेप आप लगा सकते हो। और एक बहुत पॉपुलर मेथड है जिसको हम यशद लेपन बोलते हैं, जिसको हम यशद लेपन कहते हैं, या फिर इसे हम गैल्वेनाइजेशन बोलते हैं, जिसे हम गैल्वेनाइजेशन बोलते हैं। अब इसमें होता क्या है, इसमें अभिक्रियशील धातु लोहे से अधिक अभिक्रियशील अभिक्रियशील धातु की परत चढ़ाई जाती है, परत चढ़ाई जाती है, जैसे कि जिंक। या फिर आप क्या कर सकते हो, मिश्रातु का निर्माण। जब आप मिश्रातु बनाते हो तो मिश्रातु बना करके भी आप जो धातु है उसको संक्षारण से बचा सकते हो, मिश्रातु का निर्माण करके। जैसे कि हम लोहे के अंदर 0.05% कार्बन मिला करके स्टील का निर्माण करते हैं और लोहे की तुलना में जो स्टील है वो थोड़ा ज़्यादा कठोर हो जाता है। फिर मिश्रातु का निर्माण करके भी हम धातुओं को संक्षारण से बचा सकते हैं। गैल्वेनाइजेशन जो स्पेशली है हमारे पास में, गैल्वेनाइजेशन यशद लेपन भी, यशद लेपन करके भी हम बचा सकते हैं। अब बेटा जब हम यशद लेपन करते हैं तो एक्चुअली में होता क्या है, मान लो ये जो है तुम्हारा लोहे का डब्बा है और ये लोहे का डब्बा कुछ इस प्रकार था। अब मैं क्या करूंगी, मैं इसके ऊपर, मैं इसकी आगे वाली सतह पर, मैं क्या करूंगी, इसकी आगे वाली सतह पर यहाँ पर मैंने क्या कर दिया है, ये ओपन है क्या, चलो पहले तो इसको हम पूरा आ, हम क्या करते हैं, इस वाले हिस्से पे, चलो ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, इस वाले हिस्से पर मैंने क्या करा है, इस वाले हिस्से पर मैंने जिंक की परत चढ़ा दी है, जिंक की परत चढ़ा दी। ये जो पर्पल वाला हिस्सा है ना, ये पर्पल वाला हिस्सा क्या है, ये पर्पल वाला हिस्सा मेरा पूरा लोहे का डब्बा है, लेकिन समझाने के लिए मैंने सिर्फ ऊपर वाली परत के ऊपर जिंक, ऊपर वाली जो सतह है उसके ऊपर जिंक की परत चढ़ाई है। तो बेटा जब मैं लोहे पर, जब मैं लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ा दूंगी तो ये जिंक क्या है, लोहे से अधिक अभिक्रियाशील है। ये जिंक क्या है, लोहे से अधिक अभिक्रियाशील है। तो जिंक क्या करेगा, अपने आसपास में मौजूद ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके क्या करेगा, ये अपने आसपास में मौजूद ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके क्या करेगा, जिंक ऑक्साइड का निर्माण कर लेगा। लोहे के ऊपर जब हम जिंक की परत चढ़ाते हैं तो जिंक अपने आसपास में मौजूद ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके जिंक ऑक्साइड का निर्माण करता है, जो बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील नहीं होती है, और ये क्या करती है, उस जिंक को और ज़्यादा संक्षारित होने से बचाती है। जब लोहा संक्षारित हो जाता है ना तो उसके अंदर दरारें पड़ जाती है, लेकिन जब जिंक ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके जिंक ऑक्साइड की परत बनाता है तो इसके अंदर दरारें नहीं पड़ती है, जिससे जिंक जो है वो आगे संक्षारित होने से बचता है। और जब जिंक संक्षारित नहीं होता तो उसके अंदर जो लोहा है वह भी लंबे समय तक संक्षारित होने से बच जाता है। हाँ बिल्कुल बेटा, मिश्र धातु अन्य धातु की परत चढ़ा करके भी बचा सकते हैं। बेटा कुछ समय के लिए जो रेट है उसके संक्षारित होने की वो कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि अगर हमने पेंट लगा दिया है तो जो हमारी धातु है वो सीधे सीधे हवा में मौजूद नमी के संपर्क में नहीं आ पाती है। पहले अगर संपर्क में आएगी भी तो नमी क्या करेगी, सबसे पहले उस पेंट की परत को गलाएगी। पेंट की परत को गलाने के बाद में फिर संक्षारण जो है वो चालू होता है। अब इसमें बेटा हम एक और पॉइंट ऐड कर लेंगे कि जो हमारा F E two O three dot X H two O होता है, यह भुंगर होता है, ब्रिटल होता है, मतलब इसके ऊपर चोट करोगे और ये दाने दानों में बिखर करके, टूट करके बिखर जाएगा, तथा समय के साथ लोहे की सतह को क्षतिग्रस्त करता है। ये पॉइंट लिख लेना। डन, ये हो गया हमारा संक्षारण वाला पूरा। अभी जो संक्षारण का टॉपिक है ये फिर से थर्ड चैप्टर में आएगा। Thank you Rohit.
विद्युत चालक तो बेटा धातु ऑलरेडी होते हैं ना, विद्युत चालक तो धातु ऑलरेडी होते हैं बेटा। ये एन लिखा हुआ है, है ना, जो ये एन है ना, ये डब्बे के अंदर मर्ज हो रहा है, इसको एन कर लेना आप, ये डब्बा साथ में मेरा अलग हो जाएगा। सॉरी बच्चों, सॉरी, मैं इस डब्बे को तोड़ नहीं सकती हूँ। मैंने उसको टूटने से बचाने के लिए तो उसके ऊपर जिंक की परत चढ़ाई थी, अब थोड़ी अलग कर दूंगी मैं उसको। चलो आगे चलें, विकृत गंधता के बारे में बात कर लें। पांच मिनट का टॉपिक है बेटा विकृत गंधता। तो विकृत गंधता के बारे में हम लिखेंगे। विकृत गंधता तो मैंने आपको इसके बारे में पहले ही बता दिया है कि जब खाद्य सामग्री अपने, जब वसायुक्त या फिर तेलीय खाद्य सामग्री को लंबे समय तक रखा जाता है तो उसका स्वाद तथा गंध में परिवर्तन आ जाता है, जिसे हम विकृत गंधी रेंसिड कहते हैं, और इस प्रक्रिया को हम विकृत गंधता कहते हैं। इसको हम अपनी परि अपनी भाषा के अंदर भी इस डेफिनेशन को लिख सकते हैं कि जब तेलीय व वसायुक्त भोजन को लंबे समय तक छोड़ दिया जाता है, मतलब खुला छोड़ दिया, रख के भूल गए अपन उसको, छोड़ दिया, तो ये वातावरण में मौजूद, मैं पूरा प्रॉपर डिस्क्रिप्शन के साथ में डेफिनेशन लिखवा रही हूँ, ठीक है। तो ये वातावरण, और मैंने खुद से बना रही हूँ ना, वातावरण में मौजूद ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके ऑक्सीकृत हो जाते हैं, ऑक्सीकृत हो जाते हैं तथा इनके गंध व स्वाद में परिवर्तन आ जाता है।
परिवर्तन आ जाता है, जिसे मतलब ये जो परिवर्तित हुआ हुआ खाना है ना, हम बोलते थे फ़ूड इज़ रेंसिड। जब हमारा खाना खराब हो जाता है, उसमें से बदबू आने लग जाती है, तो हम क्या बोलते हैं कि जो खाद्य सामग्री है विकृत गंध हो गई है, यानी कि रेंसिड हो गई है, जिसे हम जिसे हम विकृत गंधी, और इंग्लिश में बोलोगे तो रेंसिड कहते हैं, उस खाने की बात कर रहे हैं ना, रेंसिड कहते हैं। और ये जो प्रक्रिया है खाद्य सामग्री की ऑक्सीकृत होकर के अपने गंध व स्वाद में परिवर्तन करने की, इसे हम विकृत गंधिता कहते हैं, तथा इस प्रक्रिया को विकृत गंधिता यानी कि रेंसिडिटी कहते हैं। ये तो आपने अपने जीवन में कभी ना कभी, इसको आपने कभी ना कभी अपने जीवन के अंदर देखा होगा, ये लाइव एग्जाम्पल आपने देखा होगा अपनी लाइफ में हमेशा। हाँ, O2 से अभिक्रिया करके ये क्या होते हैं, हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि जो खाद्य सामग्री होती है, तेल या वसा युक्त खाद्य सामग्री वातावरण में मौजूद ऑक्सीजन के साथ में ऑक्सीकृत होकर के अपने गंध व स्वाद में परिवर्तन करके विकृत गंधी हो जाते हैं, जो खाद्य सामग्री विकृत गंधी हो जाते हैं। और खाद्य सामग्री के विकृत गंधी होने की प्रक्रिया को या फिर ऑक्सीकृत होने की प्रक्रिया को हम विकृत गंधता कहते हैं। अब इसे हम बचाव कैसे कर सकते हैं, तो बचाव लिखेंगे हम इसके, हम इससे बचाव कैसे कर सकते हैं, खाने को हम क्या कर सकते हैं, एयर टाइट यानी कि वायुरोधी। अब तो मुझे हिंदी बहुत अच्छी आने लग गई, पहले मुझे बहुत दिक्कत होती थी। वायुरोधी बर्तन में खाद्य सामग्री रखकर हम क्या कर सकते हैं, फूड को जो खा, जो खाना है हमारा, उसको जब वो वायुरोधी कंटेनर में रख देंगे तो वो हवा के कांटेक्ट में आएगा ही नहीं, और जब हवा के कांटेक्ट में आएगा ही नहीं तो वह है विकृत गंधित भी नहीं होगा। हाँ, भोजन में वसा तेल ऑक्सीकृत हो जाते हैं तो भोजन स्वाद और गंध, भोजन का स्वाद और गंध बदल जाता है, इसे विकृत गंधिता यानी कि रेंसिडिटी कहते हैं।
हाँ, और क्या कर सकते हैं हम, चिप्स के पैकेट में, ये भी लिख सकते हैं क्रांतिवीर, चिप्स के पैकेट में से ऑक्सीजन हटा करके, वैक्यूम का इस्तेमाल करके ऑक्सीजन के स्थान पर नाइट्रोजन जैसी, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन जैसी अक्रिय गैस को, अक्रिय गैस को भरकर जो भी पैकेट वाला फूड है या फिर जो चिप्स है को विकृत गंधित होने से बचा सकते हैं, होने से बचा सकते हैं। आप क्या कर सकते हो इसके अलावा, कम तापमान पर, कम तापमान पर खाद्य सामग्री को रख सकते हो। हम क्या लिख सकते हैं कि कम तापमान पर ऑक्सीकरण धीमा हो जाता है, ऑक्सीकरण धीमा हो जाता है। जब कम तापमान पर हम देख रहे हैं कि ऑक्सीकरण धीमा हो जाएगा तो हम क्या कर सकते हैं, खाद्य सामग्री को फ्रिज में रखने से, फ्रिज में रखने से विकृत गंधित होने, अगर हम उसको फ्रिज में रख देंगे तो वो विकृत गंधित होने में भी समय लगाने लगेगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, कम तापमान पर ऑक्सी-, ऑक्सीकरण धीमा हो जाता है, इसलिए फ्रिज में रखी खाद्य सामग्री लंबे समय तक, लंबे समय तक खराब नहीं होती है। तो फ्रिज में रख करके भी बचा सकते हो आप, खराब नहीं होती है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, एंटीऑक्सीडेंट्स, खाने में एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटीऑक्सीडेंट्स क्या होते हैं, जो खुद एंटी ऑक्सीडेंट्स का इस्तेमाल करके भी विकृत गंधता को रोका जा सकता है। विकृत गंधता, विकृत खाद्य सामग्री के विकृत गंधित होने की प्रक्रिया को रोका जा सकता है, आप ये भी लिख सकते हो। या फिर आप ऐसे लिख सकते हो कि प्रति ऑक्सीकारक यानी कि एंटीऑक्सीडेंट्स जो हैं वो खुद क्या करते हैं, खाने में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीऑक्सीडेंट की जगह बेटा प्रति ऑक्सीकारक भी लिख सकते हो, लिख देती हूँ मैं यहाँ पर, प्रति ऑक्सीकारक भी लिख सकते हो। प्रति ऑक्सीकारक वैसे ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, प्रति ऑक्सीकारक का इस्तेमाल करके भी विकृत गंधता, हट क्यों रहा है, विकृत गंधता की प्रक्रिया धीमी की जा सकती, धीमी की जा सकती है। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है, अच्छा ये जा सकती है दिख नहीं रहा है ना, तो ऊपर लिख देती हूँ मैं ना, यहाँ लिख देती हूँ, की जा सकती है। अब बेटा आपसे कोई दो प्रति ऑक्सीकारक के, ऑक्सीकारक के नाम भी पूछे जा सकते हैं। हाँ ये भी ऑप्शन है प्रिंस मौर्य, पर बेटा कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमारा पेट भर जाता है और हम नहीं खा पाते हैं बहुत ज़्यादा खाना, तो हमें उसे रखना ही पड़ता है। कभी-कभी सब्जी ज़्यादा बन जाती है। बिल्कुल प्रतीक्षा लिख सकते हैं। हाँ बी एच टी और बी एच ए ये बेटा एंटीऑक्सीडेंट्स ही है। हाँ अब यहाँ पर बेटा दो प्रति ऑक्सीकारक के नाम पूछ लिए जाते हैं कभी कभी, ऑल दो एनसीईआरटी में नहीं दे रखे हैं, तो यहाँ पर मैं आपको प्रति ऑक्सीकारक के नाम लिखवा रही हूँ, आप नोट कर लेना। प्रति ऑक्सीकारक के नाम कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो आपको दो प्रति ऑक्सीकारक के नाम पता होने चाहिए, बी एच टी और बी एच ए।
बी एच टी और B H A. Full form बता देती हूँ, ब्यूटी लेटेड, मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा इसका नाम, हाइड्रोक्सी, हाइड्रो ऑक्सी टोलुइन। और दूसरे वाले का जो नाम है ना सेम ही है, ब्यूटीलेटेड, एक मिनट मेरे को ब्यूटीलेटेड है ये ब्यूटीलेडेड है ये कंफर्म करना है तो मैं आपको बता देती हूँ। और यहाँ पर हम एनिसोल लिख देंगे, बस सेम नाम है, बस एंड में उसके टोलुइन है और इसमें एनिसोल है। ब्यूटीलेटेड ही है, सही लिखा हुआ है, ब्यूटीलेटेड ही है और टोलुइन, और यहाँ पर हम लिख देंगे एनिसोल। तो ये नाम जो है बेटा कभी-कभी बिहार बोर्ड वाले स्पेशली ध्यान रखें, पूछ लिए जाते हैं। तो B H T butylated hydroxy toluene एक ऑक्सीकारक है और ब्यूटीलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसोल भी जो है एक हमारा प्रति ऑक्सीकारक है। ये क्या करते हैं, ये प्रति ऑक्सीकारक खुद, यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, खुद ऑक्सीकृत, ये एक प्रति ऑक्सीकारक क्या होते हैं, प्रति ऑक्सीकारक अच्छे अपचायक होते हैं, अपचायक, इसकी एडिशनल इंफॉर्मेशन है, यह खुद ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके, अभिक्रिया करके खाद्य सामग्री को, खाद्य, आई थिंक मुझे सामग्री नीचे लिख देना चाहिए, खाद्य सामग्री को विकृत गंधी होने से रोकते हैं। बस इसके बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आता। ये एडिशनल जो है पूछा जा सकता है कि प्रति ऑक्सीकारक क्या होते हैं और दो प्रति ऑक्सीकारक के नाम बताओ, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
चलो अब मुझे बताओ कि कोई डाउट है आज के लेक्चर से, जो भी हमने आज पढ़ा है। आज हमने पढ़ा है दैनिक जीवन में ऑक्सीकरण के प्रभावों के बारे में। हमने देखा है कि जब दैनिक जीवन के अंदर ऑक्सीकरण होता है तो अगर ये ऑक्सीकरण धातुओं के साथ में हो रहा है तो धातुएं ऑक्सीकृत होकर के संक्षारित हो जाती है, जो धातुओं को नष्ट करने लगती है। और अगर खाद्य सामग्री ऑक्सीकृत हो जाती है तो वह विकृत गंधित होने लग जाती है, जिनसे अब जब खाद्य सामग्री ऑक्सीकृत हो रही है तो उनके स्वाद व गंध में परिवर्तन आ जाता है और उसी प्रक्रिया को हम विकृत गंधिता बोलते हैं। अब इन धातुओं को संक्षारित होने से और खाद्य सामग्री को विकृत गंधित होने से कैसे बचाया जा सकता है वो हमने यहाँ पर नोट कर लिया है। तो अब जल्दी बताओ, कोई डाउट इस लेक्चर से जुड़ा हुआ कोई डाउट है आपका? आज आपका चैप्टर वन कंप्लीट हो गया है और कल की क्लास में बेटा हम एमसीक्यूज कवर करेंगे। क्या करेंगे कल की क्लास में? हम एमसीक्यू करेंगे। चलो बहुत अच्छे, थैंक यू श्वेता सिंह। अब आपको लेक्चर कैसा लगा है ये आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है और लेक्चर को लाइक करना है और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना है। तो आज की क्लास में बस इतना ही बच्चों, इजाज़त चाहूँगी मैं आपसे, मिलूंगी आपसे कल की क्लास में जिसमें हम चैप्टर वन के एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए आपको रिवीजन करना है, पढ़ते रहना है, नोट्स कंप्लीट कर लेने हैं, ख्याल रखेंगे अपना। Till then bye bye.